हेलो लर्नर्स, हर हर महादेव, कैसे हैं आप सब। आज फिर मैं आई हूं आप लोग के बीच एक और नई खुशखबरी, एक और नए Notification के साथ। जी हाँ, UPSSC वालों ने एक और नया Notification जारी किया है, Head Servant मुख्य सेविका। ये आपका मेन एग्जाम होना है। अब आप सबके दिमाग में एक और बात चल रही होगी, इसका प्री एग्जाम कब हुआ या इसमें एज कितनी ली जाएगी, इसमें Eligibility कितनी है, इसके syllabus क्या क्या है, इस कैटेगरी Post कितनी आई है, इसमें pet ज़रूरी है या नहीं। तो आप सबके दिमाग में जो भी सवाल उपज रहे हैं उन सभी सवालों का समाधान, उन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो के माध्यम से आपको दिया जाएगा। वीडियो के बीच बीच में इस एग्जाम से जुड़ी जितनी भी जानकारी है जो मैंने Notification में रीड किया वो सब मैं आपके साथ साझा करूंगी, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अगर अभी तक आप ऐसे लर्नर हैं जिन्होंने क्रिएट लर्नर भी ꞥंकल्प चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे मेरी आने वाली Notification की वीडियोज़ की Notification आपको सबसे पहले मिले। और, और मेरी जितनी भी इन्फॉर्मेटिव संबंधित वीडियो हैं, सब्जेक्ट वाइज वीडियो हैं, करंट अफेयर की वीडियो है, previous year analysis question paper की वीडियो है, उन सब की Notification आपको सबसे पहले मिले, आपको सबसे पहले लाभ मिले। और जो भी आपके भाई बहन हैं, रिश्तेदार हैं, हित बंधु हैं, मित्रवर हैं, जो ये फॉर्म डालना चाहते हैं उनको ये Notification की वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए और अगर अच्छा लगे तो फीडबैक ज़रूर दीजिए। बिल्कुल भी समय न गंवाते हुए आइए आपके सभी डाउट को क्लियर करते हैं। यहाँ ऊपर देखिए लिखा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, या वो आयोग है जो आपकी परीक्षा कंडक्ट कराएगी, यानी Upsssc ये आपकी परीक्षा कंडक्ट कराएगी। फिर यहाँ पे यहाँ पे लिखा विज्ञापन संख्या, मुख्य सेविका मुख्य परीक्षा, यानी कि इस पद का नाम है मुख्य सेविका और ये आपकी मुख्य परीक्षा यानी मेंस एग्जाम है, प्री के बाद आपका मेन एग्जाम है। आइए देखते हैं अपना पहला पॉइंट, ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि, अंतिम तिथि और संशोधन की तिथि और शुल्क समायोजन की अंतिम तिथि। तो आपकी जो आवेदन करने की तिथि है वो है 3 अगस्त 2022 से लेकर 24 अगस्त 2022 तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। फिर अगर उसमें कोई गड़बड़ी हो गई है, कोई त्रुटि हो गई है तो आप उसको संशोधन इकतीस तारीख तक उसका संशोधन कर सकते हैं और 31 तारीख तक आप अपनी फ़ीस सबमिट कर सकते हैं। Notification की पीडीएफ मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाल दी है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से पीडीएफ पढ़ सकते हैं। अगर आप पढ़ना नहीं चाहते तो कोई बात नहीं, मैंने Notification से जुड़ी सभी जानकारियों को यहाँ पर वीडियो में इकट्ठा किया है। आइए चलते हैं आगे की ओर। इन आयोग का कहना है कि जो भी अभ्यर्थी आप आवेदन करना चाहते हैं तो वो इनकी वेबसाइट पर जाकर आवेदन करें, जो इनकी वेबसाइट है upsssc.govt.in के माध्यम से ऑनलाइन करें, अन्यथा अन्य किसी माध्यम से प्रेषित आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। फिर है अपना अगला पॉइंट, आवेदन शुल्क। यहाँ पर देखते हैं जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं, ओबीसी हैं, एससी एसटी और जो पीएच कैटेगरी के लोग हैं, उन सबकी फ़ीस एक ही रखी गई है, पच्चीस रुपये। आप किसी भी कैटेगरी को हो, आपको पच्चीस पच्चीस रुपये ही पेमेंट करनी है। आइए नज़र डालते हैं पदों की संख्या पर। यहाँ पर देखते हैं विभाग का नाम, तो विभाग का नाम है बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश लखनऊ। पद का नाम है मुख्य सेविका और यहाँ पे आयु दी गई है 21 से 40 वर्ष। फिर यहाँ पे दिया गया है अनारक्षित वर्ग के लोगों के लिए, जनरल कैटेगरी के लोगों के लिए एक हज़ार सीट है, अनुसूचित जाति के लिए पाँच सौ पैंसठ है, अनुसूचित जनजाति के लिए तिरपन सीट है, ओबीसी के लिए सात सौ सत्ताईस सीट है और जो ईडब्ल्यूएस वाले हैं उनके लिए दो सौ उनहत्तर सीट है, यानी कि कुल मिलाकर दो हज़ार छः सौ तिरानवे सीट है। आइए देखते हैं एज से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें जो Notification में साफ साफ मेंशन है। वो ये है कि आपकी मिनिमम एज दी गई है 21 वर्ष। अगर आप 1 जुलाई 2022 तक 21 वर्ष के हो चुके हैं, पूरे कर चुके हैं, तो ही आप फॉर्म भरिए। अगर आपका एक दिन भी कम है तो आप फॉर्म मत भरिए, वरना आपका फॉर्म जो है वो निरस्त हो जाएगा। और आपकी अधिकतम एज दी गई है 40 वर्ष। और ध्यान रखें आप एक बार में ही आवेदन पूरा कर ले जाएं, क्योंकि यहाँ पे भी साफ साफ मेंशन है एक से अधिक अगर आपने आवेदन कर दिए तो आपका जो मूल आवेदन है वो भी निरस्त हो जाएगा और सारे आवेदन निरस्त कर दिए जाएंगे, आप एग्जाम में नहीं बैठ पाएंगे। और फिर यहाँ पे देखते हैं इसकी अभियुक्ति, इसकी नियुक्ति क्या है, अस्थायी है कि अस्थायी है, तो इसकी जो नियुक्ति होनी है वो अस्थायी होनी है। आइए बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी, सिलेबस और पेट ज़रूरी है कि नहीं। पहले देखते हैं एलिजिबिलिटी, इसमें कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं फॉर्म भरने के लिए। तो इसमें दिया गया है जिन्होंने बैचलर डिग्री हासिल की है आर्ट में, बीए वाले इसमें फॉर्म भर सकते हैं। जो जिन्होंने sociology, home science, social work के साथ अपना बीए कंप्लीट किया है वो ये फॉर्म भर सकते हैं। और साथ में आपका UP triple S C PET 2021 का स्कोर कार्ड होना ज़रूरी है। अब आप सबको तो पता चल ही गया होगा कि यहाँ पे पेट ज़रूरी है। जिन्होंने पेट 2021 का एग्ज़ाम दिया था वही लोग इसमें फॉर्म भर सकते हैं। और साथ साथ यहाँ पे मेंशन है जिन्होंने पेट एग्ज़ाम में जीरो या उससे कम या नकारात्मक अंक प्राप्त किया था वो इस परीक्षा में नहीं बैठ सकते हैं, या फिर उससे ज़्यादा नंबर वाले इस परीक्षा में बैठ सकते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं चयन का आधार। यहाँ पर देखते हैं आपकी परीक्षा किस मोड में होगी, आपका इंटरव्यू होगा या नहीं होगा। आइए जानते हैं अपने सभी सवालों के जवाब। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है आप दिनांक 20/11/2020 के अनुसार लिखित परीक्षा की जाएगी और इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है और आपका जो मोड है वो ऑफलाइन मोड है। फिर देख लेते हैं अपना सिलेबस, परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम। यहाँ पे लिखा है आयोग द्वारा उक्त पदों पर चयन हेतु लिखित परीक्षा की परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम आयोग की वेबसाइट, इनकी वेबसाइट है U P triple S C dot gov dot in पर यथा समय पृथक से प्रकाशित की जाएगी। यानी कि इन्होंने जो Notification का इतना लंबा पीडीएफ दिया है उसमें इन्होंने सिलेबस मेंशन नहीं किया है, वो सिलेबस ही अपनी वेबसाइट पर अलग से पोस्ट करेंगे। तो जब भी इनकी वेबसाइट पर सिलेबस पोस्ट की जाएगी मैं वीडियो के माध्यम से आपके सामने हाजिर हो जाऊंगी। और उस वीडियो को पाने के लिए आप जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए कि जब भी मैं सिलेबस की वीडियो लेकर आऊँ आपको Notification मिल जाए। Notification की पीडीएफ, सिलेबस की पीडीएफ, आंसर की पीडीएफ और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ, यहाँ तक कि करंट अफेयर की पीडीएफ मैंने अपनी टेलीग्राम चैनल पर डाल दी है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर टेलीग्राम चैनल की लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पे एक बात बता दूँ, कभी-कभी लिंक पर क्लिक करने से वो रीलोड बताता है, इनेबल बताता है, तो आप टेलीग्राम ऐप में जाइए, चैनल का नाम क्रिएट लर्नर विद संकल्प सर्च कीजिए, वहाँ पे आपको चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन होके पीडीएफ सारे ले सकते हैं।
और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो फीडबैक दीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए bye, take care, thank you so much learners. मिलते हैं अगली वीडियो में, लेकिन कब मिलेंगे? जब आप बेल आइकन को हिट करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे तभी तो मिल पाएंगे ना। तो इसलिए जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए। Thank you so much learners.